इस छोटी सी मशीन ने ये साढ़े उनतीस किलो के वज़न को उठा लिया है, जबकि देखिए इसमें कितने स्मॉल हुक वगैरह है, जॉइंट वगैरह देखिए, देखने में कितने कमज़ोर से लगते हैं, पर फिर भी इस छोटी सी मशीन ने इस सिलेंडर को उठा लिया ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों। So hello everyone, how are you all, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों आज हमारे पास है ये Weighing Scale, जिसका रिव्यू मैं पहले ही अपने चैनल पर दे चुका हूँ। तो आज हम इसका क्या यूज़ करने वाले हैं दोस्तों, आज हम इसकी चेक करेंगे एक्यूरेसी कि ये कितना एक्यूरेट बताता है। और एक्यूरेसी चेक करने के लिए आज हमारे पास में है ये पाँच किलो का डंबल। ये देखिए, ये पाँच किलो का डंबल है, तो इससे हमारी इस जो मशीन है इसकी प्रॉपर एक्यूरेसी चेक हो जाएगी, पता लग जाएगा कि एक्यूरेट वेट बताता है कि नहीं बताता है। और साथ ही में हम टेस्ट करने वाले हैं इसे हैवी लोड उठाकर इस मशीन से, और पता करेंगे कि ये मशीन उसे बियर कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, या फिर ये मशीन टूट जाएगी। इसलिए हैवी वेट उठाने के लिए हम एक्सपेरिमेंट करेंगे एक पूरे भरे हुए सिलेंडर से, जो कि लगभग उनतीस से तीस किलो का होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के लिए हम पहले इसे ऑन कर देते हैं। देखिए अभी इसमें जीरो जीरो लिखा हुआ आ रहा है, आपके सामने लाइव एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहा हूँ मैं। और चलिए अब इसे हम इसे उठा लेते हैं। ये देखिए, तो देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं आपके सामने लाइव मैं बता रहा हूँ, पाँच किलो का वेट इसमें प्रॉपर आ चुका है। ये देखिए दोस्तों, इसलिए ये मशीन बिल्कुल एक्यूरेट बताती है। मैं यही आपको बताना था इस वीडियो में। तो दोस्तों इस डंबल का तो हमने वेट चेक कर लिया है, तो अब चलिए और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका हम वेट चेक करते हैं। दोस्तों अभी हमारे पास ये चेयर रखी हुई थी पास में ही, तो मैंने सोचा क्यों ना इस चेयर का वेट देखा जाए कितना है। तो चलिए फिर से इसे ऑन कर लेते हैं और इसमें इस हुक को फंसा लेते हैं। ये देखिए हमने फंसा लिया इसे, और ये इसका वेट आ गया है तीन किलो एक सौ पैंसठ ग्राम। तो इसने चेयर को उठा लिया है और ये डंबल था, डंबल को इसने उठा ही लिया है। तो चलिए कुछ इससे थोड़ा सा एक्सट्रीम लोड इसमें डालते हैं, फिर देखते हैं उसका वेट ये बता पाता है या फिर ये टूटेगा या उसे आ, लोड उसका सहन कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो चलिए कुछ ऐसी चीज़ देखते हैं जो कि वेट में हैवी हो। तो दोस्तों अब हम ले आए हैं अपने पास में ये पूरा फुल्ली फिल्ड सिलेंडर। तो चलिए जिसका वज़न लगभग तीस किलो से कम का नहीं होगा, तीस किलो, अट्ठाईस, उनतीस किलो तो होगा ही होगा। और देखते हैं ये छोटी सी मशीन इस तीस किलो के लगभग कैपेसिटी रखने वाले सिलेंडर को उठा पाती है नहीं उठा पाती है, या फिर ये मशीन टूट जाएगी। क्योंकि देखिए इसमें ज़्यादा कुछ हैवी उठाने की कंडीशन नहीं लग रही है। एक मात्र सिंपल सा ये जॉइंट वगैरह दिया हुआ है, सिंपल सा इसमें छोटा सा आ, ये रिंग टाइप की डली हुई है जो कि टूट सकती है ज़्यादा लोड उठाने पर। तो चलिए टेस्ट करते हैं ये उठा पाएगा ये सिलेंडर को जो कि भरा हुआ है पूरा या नहीं उठा पाएगा। तो देखिए दोस्तों अभी ये ऑफ है, इसे मैं ऑन कर लेता हूँ। फ़ोन मैंने एक जगह रख दिया है क्योंकि मैं ही अकेला इस रूम में हूँ, तो मुझे ही इसे उठाना है, एक हाथ से उठ नहीं पाएगा ये सिलेंडर, इसलिए मैंने फ़ोन रख दिया है। अब देखिए इसे चालू कर लेते हैं और इसमें जीरो लिखा हुआ आ रहा है। चलिए अब टाइम आ चुका है कि इतने हैवी सिलेंडर को इस छोटी सी मशीन से उठाकर देखते हैं। तो फाइनली दोस्तों हमने इस सिलेंडर को उठा लिया है और इसमें आप वेट देख सकते हैं उनतीस किलो आ रहा है, लगभग साढ़े उनतीस किलो का वेट है। और आपके सामने लाइव एग्जांपल मैंने करके दिखाया है, मतलब कि इस छोटी सी मशीन ने ये साढ़े उनतीस किलो के वजन को उठा लिया है। जबकि देखिए इसमें कितने स्मॉल हुक वगैरह है, जॉइंट वगैरह देखिए देखने में कितने कमज़ोर से लगते हैं, पर फिर भी इस छोटी सी मशीन ने इस सिलेंडर को उठा लिया। ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों। और यही टेस्टिंग हमें करनी थी और आप सब लोगों को बताना था कि कितने काम की चीज़ है ये, इतने हैवी ये सिलेंडर पूरा भरा हुआ है दोस्तों, अभी बिल्कुल भी नहीं चला हुआ है। और उस इतने बड़े सिलेंडर को इस छोटी सी मशीन ने उठा लिया है। बहुत ही उपयोगी मशीन है ये, यही हमें बताना था। मैं पहले वीडियो में भी कहा था कि हम ये एक्सपेरिमेंट करके दिखाएंगे आपको, और आज इस वीडियो में हमने ये एक्सपेरिमेंट करके दिखा दिया है आप सब लोगों को। इसलिए ये बहुत ही काम की चीज़ निकली है। मैंने तो ऐसे ही इसे मंगा लिया था, पर वैल्यू फॉर मनी चीज़ है ये। और तो चलिए अब उठाते हैं इस बैग को, हम देखते हैं इसका कितना वेट है।
तो दोस्तों इसका वेट आ चुका है दो किलो सात सौ अस्सी ग्राम इसका वेट है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। और मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो कोई भी प्रमोशनल वीडियो नहीं है और ना ही हम किसी तरह से किसी प्रोडक्ट को प्रमोट या रिकमेंड कर रहे हैं। बस हमारा मेन एम ये है कि हम नई नई टेक्नोलॉजी के बारे में आपको बताएं और उसकी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आप सब लोगों तक पहुंचाएं और क्या नए इक्विपमेंट्स और क्या नई चीज़ें और टेक्निकल, टेक्निकल इक्विपमेंट्स मार्केट में आ रहे हैं उन सब के बारे में आप तक जानकारी पहुंचाते रहें। इसलिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you and have a nice day.